नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सुई का ओला नेडा फॉस्ट डीटीव चल पर इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी टीटी दोजा एकीस के बारे में यूपी टीटी दोजा एकीस के ऐसे चात्तों के लिए जो कि एक दो नमबर या फिर तीन नमबर से रह गए और आगामी समय के अंदर उनके मन में सवाल है कि अब यूपी टीटी पर इच्छा दोबारा देनी होगी या फिर अगर बात की जाए यूपी टीटी पर इच्छा को लेकर उनके नमबर बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे पास हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे क्या जानकाईया है क्योंकि आप सभी जानते कि इस परिच्छा को रद किये जाने की भी मांग की जारी है जिसको लेकर मामला पहले से नियाले में गया हुआ है लेकिन जब तक नियाले का कोई फैसला नहीं आ जाता उससे पहले अभी कुछ करवाना संबम नहीं है लेकिन अगर बात की जाए ऐसे चातों के बारे में तो यहां से किन-किन कोशन पर आपको बोनस अंक मिलेंगे इसकी जानकाई आप सभी को दी जाएगी तो वीडियो को जल्दी से लाइक करतें साथी शेयर करते हैं और चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूलें जिससे कि आपको इसी परकार की अथेंटिक और सठीक जानकाई है सबसे पहले मिलती जाएगा तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं लेकिन नंबर किस-किस पर मिलेंगे बस उसकी जानकाई मैं आप सभी को देने वाला हूँ तो दोस्तों सबसे पहला जो आपको कोईशन देखने के लिए मिलता है वो होगा हिंदी विशेय का जिसके अंदर आप सभी से पूछा गया था कि आँख की करिकरी होना आँख की करिकरी होने वाले के कोईशन की अगर बात की जाए तो यहां पर इसके दोनों ही आंसर सही होते हैं या तो अप्री अलगना या फिर कस्ट दायक अब इन दोनों को यहां पर डाल दिया गया है तो दोनों मैंसे दोनों की उपर आप सभी के जो option है वो सही हो जाएंगे तो एक bonus अंक आप सभी को यहाँ पर भी मिल जाएगा सभी छातों को क्योंकि high court की तरफ से जब पिछली बार यह मामला नियाले में गया था तो उन्होंने इस मामले को लेकर फैसला लेते हुए दोनों इचातों को आंसर देने के लिए जो number वो दे दिया था common तोर पर इसके अलाबा अगर बात की जाए एक और question के बारे में जो की संबंदित है अगर बात की जाए परियावन अध्यन को लेकर परियावन अध्यन के अंदर घास भूमी छेत के परितंत की अगर बात की जाए तो यहाँ पर इसका जो PNP ने सही answer माना था वो मासाहारी माना था लेकिन जब मामला कोट में गया तो इसको जिवाडू माल लिया गया था अब ऐसे में जब दोनों जगे पर answer अलग अलग हुए तो यहाँ से फिर से common number दे दिया गया तो दो number आप समीके common हो जाते हैं इन दोनों ही question के उपर अगर बात की जाए अपने तीसे question के बारे में जो की बाल विकास का था सिच्छन विदी के अगर बात की जाती है जिसका नाम सज्जन सास्त के पिता की रूप में पूशा गया था इसके अंदर अगर बात की जाए पी एन पी की तरफ से गॉल्टन को सही बताया गया था लेकिन court की तरफ से को एन को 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 यहाँ पर सही माना गया था तो तीनो की तीनो कोश्चन को लेकर यहाँ से अगर बात की जाए पी एन पी की तरफ से चौरदे कोश्चन को बचाने की रूप में इन तीनो कोश्चन पर common नंबर दे दिये गए थे और अंत में पी एन पी की तरफ से मान लिया गया था तो ऐसे में ऐसे अब्रती जो कि 3 या 4 नमबर से अभी भी पीछे हैं UPTAT 2021 के अंदर तो उनको निराश होने की आपशिक्ता नहीं है 3-4 नमबर तो आपको बड़ी आसानी से मिली जाएंगे क्योंकि 27 के पेपर के अंदर पहले ही मिल चुके हैं इसके अलाबा और भी कई ऐसे विवादित कोशन हैं जिसको लेकर हम बाद में कर भी बात कर लेंगे लेकिन उनके उपर आपको नमबर मिलेंगे कि नहीं इसकी भी जानकाई आप सभी को प्रूफ के साथ दी जाएगी तो यह 3-4 कोशन ऐसे हैं जिस पर आप सभी के नमबर अवश बढ़ेंगे लेकिन आपके टोटल नमबर कितने बढ़ाएं कमेंट करके बताना बिल्कुल न भूलें इस वीडियो को लाइक कर दें साथी शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें